टोमाटो चट्नी बनाने के लिए हमने लिया है चार पीस मीडियम साइस के तमाटर, नमक स्वादनुसार, साथ से आठ पीस खड़ी लाल मिल्च, आठ पीस लहसुन कटा हुआ, एक छोटा प्यास कटा हुआ, एक चम्मच घिसा हुआ अध्रक, थोड़ा सा चीनी, एक चम्मच वान लेकर और एक चम्मच घी, तुमाटो चट्नी बनाने के लिए हम सब से पहले एक पैन लेंगे, गहरा पैन लीजेगा जिस में हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, पानी डालने के बाद एसमें हम तमाटर डाल देंगे, चार पानी में रख देंगे, अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं जिससे टमाटर आसानी से पक जाएगा और इसे हम अब कवर से ढग देंगे और लगपक 5-7 मिनिट तक पकाएंगे आज साथ मिनिट बाद हम कवर को खूल कर देखते हैं कि टमाटर पक गया है देखिए उसने अपने स्किन को छोड़ दिया है जगा जगा से टमाटर फट गया है यही टमाटर ने अपने स्किन को नहीं छोड़ा है और जगा ज़से फटापन नहीं दिखाई दे रहा है तो तब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं, हलका ठंडा हो जाएगा, तब हम इसके छिलके उतारेंगे, तो इसे हम ठंडा होने के लिए एक बाउर में निकाल लेते हैं, और लगवग 10-15 मिनिट बाद हम इसके छिलके उतारेंगे, इस तमाटर हमारा ठंडा हो गया है, अ अब इसके स्किन को हम उतारते हैं, धिरे-धिरे करके स्किन निकाल देंगे तमाटर की, तमाटर के छिलके असानी से निकल जा रहे हैं, क्योंकि तमाटर बिल्कुल पक गया है और ये स्किन असानी से निकल जाएगी, तो इस तरह से हम सभी तमाटर के छिलके को उतार देंगे यह हमारा तमाटर तयार हो गया है और इसके उप्पी भाग को भी हम चाकु से काट की निकाल देंगे इस तरह से हमने उप्पी भाग को भी निकाल दिया है और इसे हम अप मैश कर लेते हैं हलका सा मैश कर लेंगे जादा मैश नहीं करना है क्योंकि इसे अब हम जार में डाल कर पीस लेंगे अब हम जार लेते हैं और मैश की वे टमाटर को हम जार में डाल देंगे इसमें अब हम कटेवे प्याज डाल देते हैं, हमने एक मीडियम साइज का प्याज लिए है, इसको टमाटर के संग डाल देंगे, इसमें अब हम थोड़ा साथ रख डाल देंगे, और 8-10 पीस खड़ी लालमिच डाल देंगे, आप जादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं, तो लालमिच की मात्रा को बढ़ा सकते हैं, और अब इसमें हम थोड़ा सा पाइन डाल कर इसे पीस लेते हैं, इस देखें हमने पूरा इसे बारीक पीस लिया है, एकदम पेस्ट की तरह हो गया है, अब इस टấमेट्व पेस्ट को हमें पकाना है, इसके लिए हम एक पैन में थोड़ा सा घी गरम कर लेते हैं, घी गरम होने पर हम इसमें ये टॉमेट्व पेस्ट डाल देंगे, आज को आप मीडियाम ही रखिएगा, थोड़ा सा नमक डाल दीजे, अमने प लास्ट में हम इसमें वैनेगर डाल देंगे और सभी को डालकर हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे सभी मसाले मेक्स हो गये हैं अब इसको हम धग देते हैं लगबग 5-7 मिनिट तक के लिए आप मीडियम आज पर रख कर धग दीजेगा 5-7 मिनिट हो गया है अब हम टमाटर चत्नी को देखेंगे यह चत्नी सर्फ करने के लिए तयार है और इसी कंसिस्टेंसी भी अच्छी है बहुत पतली नहीं है तो आप ध्यान रखे कि चत्नी बहुत पतली ना हो यह बिल्कुल सॉस की तरह है इसे आप समोसा, पकोड़ी, बेच मोमोस के संक्त सर्फ कर सकते हैं आपको यह रेसिपी ज़वर पसंद आई होगी अगर आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इस लिंक पर ज़रूर क्लिक कीजिए नमस्ते और दो विजित मैं वेबसाइब www.mencerecipes.com